जय हिंद साथियों, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का आपके अपने favourite education channel study exam academy पर। सभी साथी क्लास में लाइव जुड़ जाएं। दोस्तों क्लास का टाइम बता देता हूं, मॉर्निंग में नौ बजे और शाम को इवनिंग में आठ बजे आपकी क्लास चलती है। ध्यान रखना, ये तो सुबह होती है नौ बजे और एक शाम को आठ बजे क्लास होती है। शाम को आठ बजे राजस्थान पुलिस का स्पेशल मॉडल पेपर चलता है। तो आप सभी साथी लाइव जुड़े रहें और आनंद उठाते रहें इन क्लासों का। अपना एप्लीकेशन भी बना दिया गया है, प्ले स्टोर पर आपको मिल जाएगा Study Exam Academy के नाम से, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। दोस्तों पहला प्रश्न है आपके सामने, अमूल्य नीट योजना किससे संबंधित है? बिल्कुल भाई, अपने ऐप के अंदर रीजनिंग का पूरा कोर्स डाल दिया गया है, वहां से आप क्लासें ले सकते हैं। अमूल्य नीट योजना का संबंध किसे है दोस्तों? सभी का राइट आंसर आ चुका है डी, बूंद बूंद एवं फंवारा सिंचाई। बिल्कुल फंवारा सिंचाई बूंद बूंद, ध्यान रखना, डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं सेकंड, राजस्थान में सबसे बड़ा विदेशी निवेशक देश कौन सा है? अमेरिका, जापान, रूस, चीन। ये प्रश्न बहुत ही शानदार का दोस्तों, राजस्थान में सबसे बड़ा विदेशी निवेश कहां पर होता है, किस देश से होता है? ये शानदार प्रश्न है और बहुत सारे विद्यार्थी नहीं दे पाएंगे आंसर। अमेरिका, जापान, रूस या चीन, तो राइट आंसर जापान होगा दोस्तों, ध्यान रखना, क्या हो जाएगा? जापान। अगला प्रश्न देखते हैं, ये लो आ चुका है आपके सामने, सुमेलित करना है। ऐसे प्रश्न विद्यार्थी अक्सर गलत करके आते हैं एग्जाम में। आपको राइट करना है दोस्तों, किस प्रकार से राइट होगा? पहला है आपका पाडलिया, चित्तौड़गढ़, झाड़ोल उदयपुर, कुराड़ा नागौर। कुराड़ा नागौर जिले में है, परबतसर तहसील में। सांवलिया बीकानेर, तो सभी के सभी सुमेलित कर दिए हुए हैं और नीचे कूट आपको दे रखा है, तो एक नंबर आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट अगला देखते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं, अलवर नगर के संस्थापक कौन थे? अलवर नगर के संस्थापक महाराजा सुजान सिंह, अजय राज, प्रताप सिंह। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? बिल्कुल राव प्रताप सिंह, डी आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, अगला है annals and antiquities of Rajasthan के लेखक कौन है? इस पुस्तक के लेखक का नाम आपको पूछा गया है और बिल्कुल बेसिक प्रश्न है। कई बार Rajasthan GK स्टार्ट करते हो तो सबसे पहले आपको यही चीज़ पता होना जरूरी है भाई।
बिल्कुल कर्नल जेम्स टोड है। राजस्थान इतिहास के पिता इन्हें कहा जाता है। राजस्थान के इतिहास के पिता इन्हें कहा जाता है। घोड़े वाले बाबा इन्हें कहा जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि सुदामा चरित्र के लेखक का नाम बताना है। मोहन राज शाह, मोहन सिंह सुजाजी या सारंगवार। सुदामा जो चरित्र है इसके लेखक का नाम पूछा गया है। बिल्कुल मोहन राज शाह, एक नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। जो भी इस नौजवान साथी बता रहे हैं बहुत ही शानदार भाई। राजस्थान को सर्वाधिक राजस्व किस कर से प्राप्त होता है? क्या शानदार प्रश्न है। बिक्री कर से होता है, राज्य उत्पादन शुल्क, स्टाम्प व रजिस्ट्रेशन शुल्क या मनोरंजन कर। सर्वाधिक राजस्व किस कर से प्राप्त होता है? बिक्री कर। बिल्कुल एक नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। राजस्थान का सबसे प्राचीन संगठित उद्योग कौन सा है? सबसे पुराना संगठित उद्योग कौन सा है? चीनी, सीमेंट, वनस्पति घी का या सूती वस्त्र का? यह प्रश्न देखो कितनी बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, बार बार पूछा जा रहा है और बिल्कुल इजी प्रश्न है, कोई गलत करता ही नहीं होगा। देखते हैं देखिए किस किस का राइट आता है। बिल्कुल सूती वस्त्र उद्योग है, ध्यान रखना, राजस्थान का सबसे प्राचीन भी है। राजस्थान में सर्वप्रथम कृषक आंदोलन कहाँ प्रारंभ हुआ? बिजोलिया, सीकर, बेंगू या बूंदी? तो सबसे पहला और सबसे लंबे समय तक चलने वाला बिजोलिया किसान आंदोलन है। बिल्कुल ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा अठारह सौ संतानवे। अगला है कि वर्धा में राजस्थान सेवा संघ की स्थापना हुई। यह प्रश्न भी आ चुका है कई बार। राजस्थान सेवा संघ की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ उन्नीस में। बिल्कुल भी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि गुर्दे पहने जाते हैं कान में, नाक में, बाजू में या गले में? दोस्तों गुर्दे कहाँ पहने जाते हैं? बतौर बिल्कुल कान में पहनते हैं साहब। कहाँ पहनते हैं? कान में। मीराबाई का मंदिर कहाँ पर है? मेड़ता नागौर, कनौता जयपुर, सीकर या झुंझुनू? मीराबाई का जन्म भले ही मेड़ता नागौर में हुआ हो, अरे जहाँ जन्म हुआ है वहीं पर इनका मंदिर है। अगला है कि पर्यटन उद्योग का दर्जा कब दिया गया? राजस्थान पर्यटन उद्योग का दर्जा कब दिया गया? मार्च उन्नीस सौ उन्नबे, बिल्कुल 1989। सी आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। राजस्थान में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम कब लागू किया गया? राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम को कब लागू किया गया राजस्थान में? 2 अक्टूबर 2013 को लागू हुआ। बी आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों।
निम्न में से कौन सा युग्म असत्य है? गलत कथन आपको बताना है। प्रताप सिंह बारहठ शाहपुरा भीलवाड़ा सही है बिल्कुल। नानक जी भील बूंदी, सागरमल गोपा जैसलमेर बिल्कुल राइट, इनका संबंध जैसलमेर से ही है। जमनालाल बजाज चूरू जो यहाँ पर गलत दे रखा है दोस्तों। जमनालाल बजाज का संबंध कहाँ से है बताओ देखे। नसीराबाद में विद्रोह करने वाली थी। नसीराबाद में सबसे पहले अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय सैनिक विद्रोह हुआ था। किसने किया? किसने किया? तो ऐसा काम किया था पंद्रहवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री के सैनिकों ने। ये आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। पणिहारी नृत्य किस प्रदेश का आकर्षण है? पणिहारी गुजरात, राजस्थान, उत्तर प्रदेश या मध्य प्रदेश? तो पणिहारी तो राजस्थान की है। कहाँ की है? राजस्थान की। वह कलाकार जिसने वंदे मातरम की धुन बजाई, वंदे मातरम की धुन बजाने वाला कलाकार कौन है? जमाल सेन, बिल्कुल बी आपका राइट आंसर है। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना कब लागू की गई दोस्तों? ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा। फसल बीमा योजना, फसल पर भी बीमा होता है, ध्यान रखना। 15 जुलाई 2016 ये आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं और विद्यार्थी गलत करके आते हैं, योजना वगैरह हंड्रेड परसेंट एग्जाम में पूछी जाती है। लाल मिर्च कहाँ की प्रसिद्ध है? जयपुर, जोधपुर, भीलवाड़ा या गंगानगर? दोस्तों लाल मिर्च आपकी कहाँ की प्रसिद्ध है? जोधपुर की। संप सभा की स्थापना किसने की? मोतीलाल तेजावत, भोगीलाल पांड्या, गोविंद गिरी या भूरेलाल? गुरुजी संप सभा की स्थापना गोविंद गिरी ने की थी। किसने की है? गोविंद गिरी। अगला प्रश्न देखते हैं। चौरी कर लागू किया गया प्रताप सिंह, कृष्ण सिंह, पृथ्वी सिंह या खुशाल सिंह? शादी पर चौरी कब कर लेते, कब लेते थे? जब लड़की की शादी होती थी, उस समय भी कर देना पड़ता है। अरे लड़की की शादी भी करो और कर भी दो इन राजा महाराजाओं को, बहुत शोषण किया रहा है इन्होंने गरीब किसानों का। राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? कृष्ण सिंह, बी आपका राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। राज्य में संचालित मुखबिर प्रोत्साहन योजना के तहत मुखबिर को दे अंतिम प्रोत्साहन राशि की सीमा अधिकतम क्या है? 5 लाख, 15 लाख, 25 लाख या 35 लाख? मुखबिर प्रोत्साहन योजना, प्रोत्साहन इसमें कितनी राशि दी जाती है? इस योजना में 25 लाख की राशि है। कितनी है? 25 लाख की है सर।
वह संगीतज्ञ जो काका के नाम से प्रसिद्ध है। अरे काका अंकल जी, अरे हमारे अंकल जी को काका बोलते हैं, तो काका के नाम से कौन प्रसिद्ध है? देखें तो कौन प्रसिद्ध है? गुलाम खां। सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सर जी थोड़ा हार्ड प्रश्न लेके आ जाओ, ये लो कुछ कुछ प्रश्न ऐसे हैं कि विद्यार्थी आंसर ही नहीं दे पा रहे हैं। अगला है कि पंद्रह सौ छिहत्तर के हल्दी घाटी के युद्ध का आंखों देखा हाल किसने देखा? हल्दी घाटी के युद्ध को अपनी आंखों से देखा और वहीं पर लिख दिया, इतिहास लिख दिया। तो वो इतिहासकार था बदायूनी। कौन था रे? बदायूनी था। इसने राजपूतों की खून से अपनी दाढ़ी को रंगा था। हल्दी घाटी का वो ऐतिहासिक युद्ध महाराणा प्रताप और मुगल बादशाह अकबर की सेना के बीच में लड़ा गया, जिसमें अकबर का प्रधान सेनापति मानसिंह था। मानसिंह कछुआ आमेर का शासक। इस युद्ध को, इस युद्ध में अकबर की सेना के साथ एक इतिहासकार आया था जिसका नाम है बदायूनी। बदायूनी ने अपनी आंखों से इस युद्ध को देखा, किस प्रकार से राजपूतों वीरों की एक छोटी सी सेना ने मुगलों की हालत खराब कर दी थी। इस युद्ध का कोई परिणाम नहीं निकला, अनिर्णायक युद्ध रहा। अकबर का जो लक्ष्य था महाराणा प्रताप को अपने अधीन करना, सफल नहीं हो पाया वो इसमें। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, बाल रामायण ग्रंथ किसके द्वारा लिखा गया? राज कपूर, राजशेखर, शेखर कपूर या राजेश्वर? बाल रामायण ग्रंथ किसके द्वारा लिखा गया मेरे बब्बर शेरों और शेरनियों? तो राइट आंसर हो जाएगा राजशेखर के द्वारा। बी आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगला है कि चेतावनी रा चूंगटिया किसका रे? चेतावनी रा चूंगटिया के लेखक कौन है? विजय सिंह पथिक, केसरी सिंह बारठ, दामोदर दास राठी या माणिक्यलाल वर्मा? चेतावनी रा चूंगटिया के लेखक है केसरी सिंह बारठ। यदि आपने आंसर बी चुना है तो बिल्कुल तुक्के के साथ में चुना है भाई। नेक्स्ट है कि निमूचना कांड किसी रियासत में घटित हुआ? निमूचना हत्याकांड हुआ था दोस्तों अलवर में, उन्नीस सौ पच्चीस में हुआ था। क्लास को लाइक जरूर करें, अपना Telegram Group भी आप ज्वाइन कर लें दोस्तों, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। दरिया पंथ का धार्मिक स्थान है रेणगांव नागौर, कामा भरतपुर, कानोता जयपुर। दरिया पंथ का धार्मिक स्थान है रेणगांव नागौर है। अरे रेणगांव नागौर का नाम सुना है क्या आपने? कौन कौन है नागौर जिले के, कमेंट करके बताओ देखे।
अगला प्रश्न है कि सालिम सिंह की हवेली कहाँ पर स्थित है? जैसलमेर, बाड़मेर, बीकानेर या जोधपुर? अरे इन साहब की हवेली तो है दोस्तों जैसलमेर में। कहाँ पर है? जैस अरे देखा करो, घुमा करो राजस्थान में, ज़्यादा घूमोगे बहुत सब सीखने को मिलेगा, जीके सीख जाओगे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। अरे और भी संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राज्यों को ग्राम पंचायत गठित करने का निर्देश दिया गया है कि प्रत्येक राज्य में प्रत्येक तहसील में अलग अलग ग्राम पंचायत होगी, उनका गठन का यहाँ पर निर्देश दिया गया है किस अनुच्छेद के तहत? तो राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 40 के तहत। अगले प्रश्न की ओर रुख करते हैं। सामुदायिक विकास कार्यक्रम कब प्रारंभ किया गया दोस्तों? सामुदायिक विकास कार्यक्रम प्रारंभ हुआ था 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को। यदि आपने आंसर भी चुना है तो बिल्कुल राइट है साहब। अगला नेक्स्ट है कि राज्य को अध्यादेश जारी करने का अधिकार कौन से अनुच्छेद के तहत प्राप्त है? राज्य को अध्यादेश जारी करने का अधिकार किस अनुच्छेद के तहत प्राप्त है दोस्तों? तो ये अनुच्छेद एक सौ तेईस, सॉरी अनुच्छेद दो सौ तेरह, दो सौ तेरह है अनुच्छेद, ध्यान रखना ये प्रश्न कई बार आ चुका है। राज्य को अध्यादेश जारी करने का अधिकार किस अनुच्छेद में है? दो सौ तेरह, ये रट लेना। शीतला अष्टमी कब आती है दोस्तों? होली के दिन, होली के एक माह पूर्व, दीपावली के दस दिन बाद, होली के दिन बाद। शीतला अष्टमी कब आती है? होली के आठ दिन बाद आती है। अगला प्रश्न है, कौन सा मेला वर्ष में दो बार आयोजित होता है? बाणगंगा मेला, जीण माता का, शीतला माता या केला देवी का मेला? वर्ष में कौन सा मेला जो दो बार आयोजन होता है जिसका उस मेले का नाम है जीण माता का मेला, नवरात्रों में बढ़ता है। नेक्स्ट है कि बेंगटी गांव किस लोकदात देवता से संबंधित है? हड़बूजी, मल्लीनाथ, पाबूजी या देवनारायण जी? तो बेंगटी गांव तो हड़बूजी से संबंधित है। हड़बूजी सांखला थे, ध्यान रखना। किस वंश के थे? सांखला। नेक्स्ट अगला प्रश्न है, अनुच्छेद एक सौ तिरसठ का संबंध किसकी शक्तियों से है? एक सौ तिरसठ किसकी शक्तियां हैं? राज्यपाल की। राज्यपाल की स्वयं विवेक की शक्तियां इसमें शामिल है। राजस्थान के प्रथम व सर्वाधिक कार्यकाल वाले राज्य कौन थे? राज्यपाल कौन थे? राजस्थान के प्रथम व सर्वाधिक कार्यकाल वाले राज्यपाल।
बिल्कुल गुरुमुख निहाल सिंह आपका भी राइट आंसर हो जाएगा, प्रथम राज्यपाल थे। वर्तमान में राजस्थान के राज्यपाल कौन है दोस्तों? कलराज मिश्र है सा, इससे पहले कल्याण सिंह जी। विधानमंडल का उल्लेख है किस अनुच्छेद में विधानमंडल का उल्लेख मिलता है? तो अनुच्छेद एक सौ अड़सठ में। अंतर्राष्ट्रीय ओजोन दिवस मनाया जाता है सोलह सितंबर को मनाया जाता है, ये आपका यहाँ पर राइट आंसर है। विश्व जल दिवस मनाया जाता है बारह मार्च, बाईस मार्च, बारह अप्रैल या बाईस अप्रैल। दोस्तों विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? बाईस मार्च को मनाया जाता है। बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। बाईस अप्रैल को पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। राज्य का सर्वोच्च विधि अधिकारी कौन होता है? राज्य का सर्वोच्च विधि अधिकारी कौन होता है? और एक दिन आपको भी बढ़ना है, महाधिवक्ता होता है। कौन होता है? महाधिवक्ता। राज्य के विधानमंडलों के गठन से किस अनुच्छेद का संबंध है? कौन सा अनुच्छेद है? तो विधानमंडल के गठन के लिए अनुच्छेद एक सौ अड़सठ है। ध्यान रखना, यदि राजस्थान पुलिस में राजनीति के बहुत ज़्यादा प्रश्न आ गए तो हालत खराब हो जाएगी, ध्यान से पढ़ लेना। वर्तमान में राजस्थान में मुख्यमंत्री कौन है एवं राज्य के कौन से मुख्यमंत्री है, कौन से नंबर के मुख्यमंत्री है? तो अरे सबने ध्यान है, अशोक गहलोत है। कौन है रे? अशोक गहलोत। और ये राजस्थान के पच्चीसवें मुख्यमंत्री है। कौन से नंबर के हैं? पच्चीसवें नंबर के। तो ये चीज़ आप ध्यान रखना, पिछली बार पूछ लिया गया एग्जाम में कि अशोक गहलोत कौन से क्रम के मुख्यमंत्री बने हैं, तो पच्चीस नंबर के। तो ये Rajasthan GK के हमने पैंतालीस परसेंट कवर किए। कितने किए रहे? फोर्टी फाइव। कितने आपके राइट हुए हैं मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताएं। नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं दोस्तों, धन्यवाद, जय हिंद।